हेलो, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? फर्स्ट क्लास होंगे। तो आज हम बात करते हैं मिरर नंबर्स की। तो मिरर नंबर्स क्या हैं? ट्विन फ्लेम जर्नी में अगर आप मिरर नंबर्स देखते हैं, it means your twin flame is mirroring you. वो आपकी मिरर सोल है, आपको ये मालूम ही है। ट्विन फ्लेम आपका दूसरा हाफ ही है। यूनिवर्स मिरर नंबर दिखाकर आपसे आपके ट्विन फ्लेम के बारे में याद दिला रहा है, आपको रिमाइंड करा रहा है कि आपका ट्विन फ्लेम है, आपके बारे में सोच रहा है। ये नंबर्स हैं like one five five one, one two two one, nine two nine, five three five, seven one seven, eight one eight, इस तरह के नंबर्स जिसमें डबल नंबर्स होते हैं बट बीच में कोई और नंबर एक या ज़ीरो इस तरह से आता है। That is called mirror numbers. एक दूसरे को वो अपोजिट कर रहे होते हैं। जैसे फिफ्टीन है तो फिफ्टीन का अपोजिट है फाइव वन। तो इसी तरह से इसका मतलब होता है, वन का मतलब होता है new beginning and new fresh start. और बाकी सारे नंबर आपको पता ही हैं, नहीं तो मेरी वीडियोस देख लीजिए जिसमें ट्रिपल नंबर्स के बारे में है, triple one two triple nine है, ट्रिपल ज़ीरो का भी मीनिंग के एक अलग वीडियो बनाया हुआ है। तो अगर आप एब्सोल्यूट सेपरेशन में हैं तो इस समय आपको ये नंबर्स बहुत दिख रहे होंगे और ये समझ लीजिए कि रीयूनियन की स्टेज पर हैं आप। रीयूनियन होने ही वाला है। रीयूनियन को मैं बार-बार कहती हूँ कि फ़िज़िकल यूनियन ना समझे, क्योंकि ट्विन फ्लेम जर्नी में फ़िज़िकल से ज़्यादा ही कुछ और एक प्रेम होता है, जो जिसे प्रेम कहते हैं ना असल में, वो, वो ट्विन फ्लेम जर्नी में ही हो सकता है। क्योंकि आप अलग-अलग जगह भी होते हैं, अलग-अलग कॉन्टिनेंट में रह रहे होते हैं, इस तरह से ना, तो ये एक अलग ही प्रेम होता है, ये फिज़िकल नहीं होता है। एज गैप भी बहुत ज़्यादा होता है इस ट्विन फ्लेम जर्नी में। तो ट्विन फ्लेम इज़ रियल और दे आर कमिंग बैक, आप ये समझ लीजिए। मिरर नंबर्स आप अगर बार बार देख रहे हैं, it means they are coming back. They means आपका ट्विन फ्लेम में आपके डिवाइन मैस्कुलाइन भी हो सकते हैं और डिवाइन फेमिनाइन भी हो सकते हैं। तो डिवाइन मैस्कुलाइन के लिए ख़ास खबर ये है कि अगर आप भी मिरर नंबर्स देख रहे हैं तो इट मीन्स आपकी जो डिवाइन फेमिनाइन है वो भी आपके जैसा ही सोच रही हैं। आपकी इंट्यूशन आपको बता रही है, ट्विन फ्लेम में आपकी इंट्यूशन आपको ये बता रही है कि जो आपका डिवाइन मैस्कुलाइन या डिवाइन फेमिनाइन है वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं और क्या बातें कर रहे हैं। यानी कि आप इस मिरर नंबर्स को देखकर ये समझ लीजिए कि जो आपका ट्विन फ्लेम है ना, वो आप ही के बारे में सोच रहे हैं, आप ही के बारे में बातें कर रहे हैं, आप ही का नाम सब जगह सुन रहे हैं, देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं और आपके बारे में जानकारी जुटा रहे हैं। मतलब आपके बारे में इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं कहीं कहीं से, कहीं कहीं से सोशल मीडिया से आपको कहीं ना कहीं इन्फॉर्मेशन उनके बारे में मिल रही है। तो ट्विन फ्लेम का नाम भी आपको कहीं ना कहीं पढ़ने सुनने में आ रहा होगा। तो यूनिवर्स जो कह रहे हैं, बार बार आपको रिमाइंड करवा रहा है कि आपको आपके ट्विन फ्लेम के अलावा कहीं ध्यान डिस्ट्रैक्ट नहीं करना है। समटाइम कार्मिक्स आ जाते हैं, समटाइम सोलमेट्स आ जाते हैं आपकी लाइफ में, आप वो ऑफ़र करने लगते हैं और आप सोचने लगते हैं कि चलो ये तो नहीं मेरा ट्विन फ्लेम या यही Soulmate तो मेरी ज़िंदगी नहीं। तो अपना ध्यान डिस्ट्रैक्ट मत कीजिए, ईश्वर आपका टेस्ट लेता है हर बार हर समय। तो जब भी आप जिस भी राह पे देखिए, जब हम सीधी रास्ते पे चलते हैं ना तो ईश्वर हमेशा टेस्ट लेता है कि अच्छा सीधा चल रहा है, ज़रा डिस्ट्रैक्शन डाल के देखूँ देखूँ अगर मार्ग भटकता है तो गई भैंस पानी में। <laughs> तो पानी में भैंस को डालना नहीं है, भैंस को बाहर निकालिए, नहलाइए धुलाइए। भैंस कौन है? आपका दिमाग है, आपका मन है। तो दिमाग से थोड़ा कम काम लीजिए, अपने दिल से काम लीजिए, लगातार अपना इनर वर्क करते रहना है। और ईश्वर आपको ये कह रहे हैं, ट्विन फ्लेम बार बार दिखाकर यूनिवर्स आपको ये कह रहा है, आपके असेंडेंट मास्टर्स आपको ये कह रहे हैं, एंजल्स आपको ये कह रहे हैं, ये नंबर्स, मिरर नंबर्स दिखाकर कि कि आपको इनर वर्क करना है। लेकिन अगर आप बेचैन हैं, बेचैन तो रहेंगे ही, सेपरेशन में हैं, बेचैन है, नींद नहीं आ रही है और स्लीपलेसनेस हो रही है, बट मेडिटेशन, योगा और अपनी ओजस शक्ति के थ्रू आप रीयूनाइट हो सकते हैं। ओजस शक्ति संस्कृत का वर्ड है, ये मैंने पहले एक किसी वीडियो में बना रखा है, देखना चाहें तो देख सकते हैं। ओजस शक्ति ये आपकी सेक्स सब्लिमेशन को कहते हैं। सेक्स सब्लिमेशन या नो फैप करके आप गूगल पे पढ़ सकते हैं। मतलब कि आपको अपनी सेक्सुअल एनर्जी को ऊपर खींच कर, सक्शन करके, ऊपर की ओर करके मंत्र जाप करना है, मेडिटेशन करना है, अच्छी अफर्मेशंस भेजनी है। तो क्या होता है कि आपका जो समटाइम फिजिकल नीड की ज़रूरत होती है ना, फिजिकल फिजिकल नीड आपको फील होता है जब ना, तो उस समय ये मंत्र जाप कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, उस सेक्स सब्लिमेशन का यूज़ कीजिए, उस मुद्रा को लगा के, जैसे वज्रोली मुद्रा कहते हैं या अश्विनी मुद्रा कहते हैं। अश्विनी मुद्रा लेडीज़ के लिए कहते हैं, वज्रोली मुद्रा पुरुष के लिए कहते हैं। तो आप इनके बारे में पढ़ सकते हैं या मेरी ओजस शक्ति वाली वीडियो है वो देख सकते हैं। तो जैसे ही आपके नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं ना, तो उनको आपको पॉजिटिव थॉट्स में बदलना है। तो मिरर नंबर्स हैं ही ऐसे कि दोनों की डिफरेंट पर्सनालिटी होती है, बट गोल सेम होता है आपका। और मिरर नंबर्स के बारे में बताऊं कि जैसा आप सोचेंगे या जैसा कंक्लूजन पे आप पहुंचेंगे ना, तो सेम ट्विन फ्लेम भी आपका वैसे ही फील करेंगे। तो अगर आपने गलत कुछ सोचा कि नहीं नहीं मुझे तो ये ट्विन फ्लेम, मुझे नहीं लगता कि ये अपना ट्विन फ्लेम जर्नी है, मुझे गिव अप करना है, मुझे कुछ करना ही नहीं, बात नहीं करनी, कुछ नहीं करना, गिव अप करना, ख़त्म करना, तो सेम ट्विन फ्लेम आपका जो है सेम सोचेगा। और आपको जब वहाँ से वही रिज़ल्ट मिलेगा कि ठीक है ठीक है, मुझे तुझसे नहीं रखना आगे कोई वास्ता, बाय बाय, ठीक है, गुड बाय, तो फिर आप कहेंगे देखा सही सोचा था ना मैंने। लेकिन आप दोनों ही परेशान रहेंगे। तो इसलिए दोनों को, ट्विन मैस्कुलाइन अगर सुन रहे हैं तो आप, डिवाइन फेमिनाइन अगर आप सुन रहे हैं तो आप दोनों को एक अच्छी अफर्मेशन देनी है, एक गुड पॉजिटिव थॉट्स अपने अंदर ला के रखने हैं, एक होप रखनी है और fully completely surrender to God होना है। गॉड कौन है? आपका दिल, दिमाग, आपकी आत्मा है।
है ना? तो बिल्कुल सरेंडर करना है कि ये हे ईश्वर, जो तू करेगा वही करेगा, अपने और अपने डिवाइन टाइमिंग पे करेगा। ठीक है तो मेरे नंबर्स के बारे में थोड़ा सा और ये बताती हूँ कि अगर आप किसी फ़ूड या फेक एंटरटेनमेंट या एडिक्शन की तरफ़ अट्रैक्ट हो रहे हैं ना तो आपके ट्विन फ्लेम भी उसी तरफ़ से अट्रैक्ट होंगे। अगर आप किसी Soulmate के थ्रू अट्रैक्ट की तरफ़ अट्रैक्ट हो रहे हैं ना तो आपका डिवाइन मैस्कुलाइन भी उसी तरफ़ अट्रैक्ट होगा। और डिवाइन मैस्कुलाइन की तरफ़ से बात करूँ तो अगर ये एक तरह से ये ना माइंड वर्सेस हार्ट का बैटल है। दिमाग कहेगा कुछ, दिल कहेगा कुछ। तो ये हमें सोच समझ के कदम उठाना है। हर समय अपने थॉट पे नज़र रखनी है कि हम क्या सोच रहे हैं, सही सोच रहे हैं कि नहीं। अगर गलत सोच रहे हैं तो उसकी गाड़ी कहाँ तक जाएगी हमारी? स्टॉप लग जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। तो अगर आप ब्रेक नहीं करना चाहते हैं और आप पूरी तरह से समझ चुके हैं कि आप ट्विन फ्लेम जर्नी में ही हैं तो फिर आपको तो काम करना ही पड़ेगा। और गिव अप करते हैं तो ये नेक्स्ट जनरेशन, नेक्स्ट लाइफ तक जाएगा। तो सोच लीजिए, ये जन्म आपको मिला हुआ है, इतना सुंदर खूबसूरत घर है, पैसा है, मकान है, साँसें चल रही हैं, शरीर आपका बहुत सुंदर है, आपका दिमाग इतना सुंदर है, आप अच्छे पढ़े लिखे हैं, आप क्यों नहीं काम करते इस बारे में? ट्विन फ्लेम के बारे में अगर आप फुली श्योर हैं, हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, तो आपको इस पर काम करना ही होगा। ईश्वर आपको बार बार संकेत क्यों दे रहा है, ये मिरर नंबर्स क्यों दिखा रहा है? यही कह रहे हैं ईश्वर, एंजल्स आपको कि उठो, काम करो। Do your work, do your inner work, meditation, yoga, whatever you like, photography, writing, dancing, जो भी आपको अच्छा लगता है वो करना शुरू कर दीजिए। वही पैशन आपका प्रोफेशन बन जाएगा। पैशन को प्रोफेशन में चेंज कीजिए। ये एंजल्स नंबर्स दिखा दिखा के आपको यही कह रहे हैं। ये जो मिरर नंबर्स हैं, इसका मतलब है when you decide to cut off this twin flame journey, he will also think the same. Twin flame की पेनफुल बातें अगर आप याद करेंगे तो आपका दूसरा ट्विन फ्लेम भी, यानी कि डिवाइन मैस्कुलाइन डिवाइन फेमिनाइन की बात कर रही हूँ मैं, अगर दोनों ही वाइस वर्सा समझ लीजिए ना, एक अगर पेनफुल बातें याद करेगा उसकी Past Life की, पास्ट टाइम की, जो उन्होंने एक दूसरे के साथ बिताई हैं या अब्यूज़ किया है, तो दूसरा भी वही याद करेगा। तो नेगेटिव थॉट्स हो गई, यही तो क्रिएट होती जाएँगी ना। नेगेटिव थॉट क्रिएट होगी तो नेगेटिव एक्शंस हो जाएँगे आपके। और अगर एक स्लीपलेस नाइट यहाँ पर भी गुजार रहा है तो दूसरा भी वहाँ पर स्लीपलेस नाइट गुजारेगा। और वंडरफुल मोमेंट्स के बारे में अगर आप अपने सोच रहे हैं तो दूसरा भी वंडरफुल मोमेंट्स के बारे में सोचेगा कि आपने एक दूसरे के साथ जो बिताई है। तो why you can not be together, अगर आप ये सोच रहे हैं, है ना, क्योंकि टू यंग हैं, टू ओल्ड है, ऑलरेडी मैरिड है, या अलग अलग कॉन्टिनेंट में रहते हैं, वो अलग फॉरेन में, आप इधर पड़े हुए हैं, तो आपको ये फील होगा कि भाई ऐसा नहीं होने वाला, मिलने नहीं वाले, कोई रीयूनाइट नहीं हो सकते हैं, संभव ही नहीं है, लॉकडाउन है, ये है वो है। <clears throat> तो तो वो भी सेम सोचेंगे। तो ये सिंक्रोनिसिटी दोनों की होगी, बट प्रेफरेंस अलग अलग होती होगी। सिंक्रोनिसिटी दोनों को हो रही है, दोनों को नंबर दिख रहे हैं, लेकिन आप प्रेफरेंस अलग अलग देते हैं। जैसे छोटा सा उदाहरण देते हैं कि जैसे आप सैलड खा रहे हैं, आपको सैलड में किसी को एक को सैलड में ग्रीन लीव्स पसंद है, ऑलिव्स पसंद है, ब्लैक वाले, ठीक है, और दूसरा कहेगा मुझे तो ऑलिव्स ही नहीं पसंद है, ना ब्लैक ना ग्रीन, मुझे तो सिंपल सैलड पसंद है, है ना। तो सैलड दोनों को पसंद है, लेकिन प्रेफरेंस अलग अलग है, समझ रहे हैं ना। तो एट द एंड मैं ये कहना चाहूँगी, at the end of the day you know you are irreplaceable. समझ गए? आप दोनों एक दूसरे को रिप्लेस नहीं कर सकते हैं, चाहे Soulmate से, चाहे किसी और से, चाहे किसी नॉर्मल बीइंग से। ज़बरदस्ती कहीं और शादी मत कर लीजिए। अगर आपको पूरी तरह से पता है ट्विन फ्लेम जर्नी में आप श्योर हैं, yes he is my twin flame और she is my twin flame, तो डू योर हार्ड वर्क. बहुत बहुत हार्ड वर्क चाहिए, बहुत पेशेंस चाहिए, बहुत सरेंडर चाहिए, वो पूरी तरह से सरेंडर करना है गॉड के प्रति। जो भी आपके धर्म है आप उस धर्म में वो काम करना शुरू कर दीजिए। जो भी आपका पैशन है उस पैशन को एज ए प्रोफेशन बनाना शुरू कर दीजिए। अभी प्रोफेशन की मत सोचिए, चलिए जो पैशन है ना आपका वो करना शुरू कर दीजिए, अपने आप प्रोफेशन में वो चेंज हो जाएगा। So be positive, be happy, be healthy. Thank you so much मुझे देखने सुनने के लिए, और आपका रीयूनियन की मैं पहले से ही शुभकामनाएं दे देती हूँ, क्योंकि आप इस काम में लगे हुए हैं और आपको मिरर नंबर्स दिख रहे हैं, तो पहले से ही आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस देना बनता है। So congratulations to you. Thank you so much मुझे देखने सुनने के लिए। Bye bye.